Hello YouTube, this is Vicky, you are watching Art Balaghat. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे लोगों के सवाल थे कि पोर्ट्रेचर, नेट इमेज ऐसे प्लगइन्स जो पेड है उनका यूज़ कैसे करना है और इनका बेनिफिट क्या है और कितनी आसानी से इसका यूज़ किया जा सकता है। मैं यहाँ पर इसका एडवांस लेवल बिल्कुल नहीं बता रहा हूँ, मैं बेसिक वे में चीज़ों को कम समय में बेहतर कैसे बनाया जा सकता है इस चीज़ के ऊपर बात करूँगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ और कंटिन्यू इस ट्यूटोरियल को वॉच करिए ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आए। याद रखिए ये सॉफ्टवेयर पेड है, इसे बाय करना होगा आपको Official Website से या फिर मुझसे आके Instagram में बात करो, मैं आपको बताऊंगा कम प्राइस में या कैसे इसे बाय करना है या इसका मेथड क्या है। मैं यहाँ पर चौदह दशमलव दो वर्जन यूज़ कर रहा हूँ Photoshop का और यहाँ से प्लगइन या ये वाले यूज़ कर रहा हूँ, नेट इमेज और पोर्ट्रेचर। यहाँ से एक फ़ोटो लूँगा मैं, जिनका भी फ़ोटो है बहुत ही बेहतर क्लिक किया है इन्होंने, लेकिन इस फ़ोटो को इंटरनेट से डाउनलोड करने के बाद इसका रिजॉल्यूशन कुछ इस तरीके का है, ये है, तो मैं 300 कर दूंगा। सबसे पहला काम मुझे ये करना है, इस रिजॉल्यूशन को 300 कर देने के बाद में इस पर कुछ भी वर्क करूंगा मैं, वो मेरे हिसाब से काफ़ी बेहतर होना चाहिए। याद रखिए आपको कोई भी वर्क करने से पहले फ़ोटो का रिजॉल्यूशन देखना चाहिए और उसके अलावा आपको साइज भी चेक कर लेना चाहिए। यहाँ मैं फोर टैब सिक्स और 300 का दे रहा हूँ। राइट क्लिक है, राइट क्लिक है, ये बेहतर एक साइज़ है मेरे समझ से, देखेंगे। लेकिन जब भी आप इस फोटो को जूम करेंगे तो इसके पिक्सल्स ख़राब हो चुके हैं, ध्यान देंगे ये पिक्सल्स ख़राब हो चुके हैं। अगर आप चाहें तो आप में से 80% लोग ये कहते हैं कि हमको पेड फिल्टर्स नहीं चाहिए, हमको फ्री वाला चाहिए। फ्री का भी तरीका है लेकिन उसमें समय इतना ज़्यादा लगता है। ये वीडियो के बाद में एक और वीडियो आएगा, उसके बाद में एक वीडियो और डालूंगा मैं, एक दो चार वीडियो के बाद में जब भी मैं वीडियो डालूं तो इसको फ्री में कैसे फिनिश करना है और कैसे कर सकते हैं और उसका क्या फ़ायदा है क्या नुकसान है, ये चीज़ भी मैं बताऊंगा। नुकसान तो कभी भी नहीं होता है, लेकिन बेनिफिट क्या है और उसका टाइम बचाने का फ़ायदा क्या है, इस चीज़ को हम समझेंगे। तो आज हम समझ लेते हैं कि इसको कैसे फिनिश करूंगा। मैं Photoshop के अंदर में दो फिल्टर्स यूज़ करूंगा। देखेंगे यहाँ से, यहाँ से थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इस फोटो को और ध्यान देंगे, इतना जूम काफ़ी है मेरी समझ से। इसका कॉपी बना लूँगा एक, यहाँ से डुप्लीकेट करके एक कॉपी बना लूँगा। कोई भी रैंडम नेम दे सकते हैं आप। ये मैंने कॉपी बना लिया है। जब भी मैं इस पर वर्क करूँगा तो ये सिंगल इस पे वर्क होगा, इसके पीछे वाले पे वर्क नहीं होगा। और याद रखिए जब भी मैं कोई बटन क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर शो हो रहा है, इस चीज़ को भी नोटिस करेंगे आप लोग कि यहाँ पर क्लिक जो भी चीज़ करता हूँ, अगर ना बोल पाऊँ तो मैं उसको समझ लें आप लोग।
यहाँ से देखेंगे कि इधर पे आना है, सबसे पहला काम आपको फिल्टर में आना है और जो एजेस नज़र आ रहे हैं इसको यहाँ पर आके डस्ट एंड स्क्रैचेस में वन क्लिक कर दूंगा। ये माइनर सा अंतर है, फोटो को सिर्फ और सिर्फ सिंगल वे में क्लिक करने का बेनिफिट ये है कि माइनर सा फ़र्क देगा आपको, चीज़ें समझ में नहीं आएगी ऐसे, बाद में इसको मैं समझाऊंगा। यहाँ से एक बार और डस्ट एंड स्क्रैचेस चलाएंगे, दो बार मैंने इसको क्लिक कर लिया है। यहाँ से दूसरी चीज़ फिर देखेंगे कि आगे कैसे वर्क करना होगा। फिल्टर्स के बेनिफिट आपको समझ में तब आएंगे जब इसको हाई डेफिनेशन पे आप चलाओगे, यूज़ करोगे। लेकिन मैं यहाँ बेसिक वे में यूज़ कर रहा हूँ, मैं किसी भी चीज़ को हाई डेफिनेशन पे यूज़ नहीं करना चाहता। ऐसे ही चलने दो, जो चीज़ चल रही है आसानी से, जो काम आसानी से हो रहा है वही क्वालिटी मिल रही है, तो फिर क्या दिक्कत है आपको। बस ये चीज़ हो गया। यहाँ से आएंगे, ये वाला फिल्टर आएंगे पोर्ट्रेचर में, इस वाले पोर्ट्रेचर का मैं यूज़ करूँगा। सिंगल वे में इसको थोड़ा सा जूम करूँगा, आप देख सकते हैं ये फ़ोटो ऑटोमेटिक चेंज हो चुकी है। देखेंगे पहले और अब में अंतर। लेकिन मैं यहाँ से क्लिक करूँगा और इधर पे वन क्लिक मारूंगा, बस इतना क्लिक करना है मुझे, बस काफ़ी है। और एक बार ओके क्लिक करूँगा। इसका थोड़ा परसेंटेज कम करूँगा मैं, ये मुझे लगता है थोड़ा ज़्यादा है, तो इसको थोड़ा सा कम करके यहाँ से हल्का सा कम, सिक्सटी सेवन, सेवेंटी सिक्स सॉरी। और यहाँ से वापस आना है पोर्ट्रेचर में, फिर से वन क्लिक मैं इस साइड करूँगा और यहाँ से मैं इसको ओके क्लिक कर दूंगा। ध्यान देंगे बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नहीं है, एडवांस नहीं है, बेसिक है। यहाँ से फिर से इसको आना है, फिर से थोड़ा सा कम करना है, इस बार मैं 75 कर दे रहा हूँ, बस इतना काफ़ी है। और वापस से एक बार फिर चलाऊंगा मैं, लेकिन इस बार बिना क्लिक के चलाऊंगा। ये बिना क्लिक के चलाया और यहाँ पर 22 के आसपास इस बार मैं क्लिक करूँगा। मैंने तीन बार फिल्टर चलाया है, तो इसका मतलब क्या है 22 ये, ठीक है। अब बस इतना काफ़ी है। और यहाँ से वापस आना है नेट इमेज में, और नेट इमेज का भी यूज़ करूँगा मैं। नेट इमेज में आना है, यहाँ ऑटो प्रोफाइल में इधर ऐसे कट लगा देंगे, ऐसे सिंगल क्लिक करके देखें कौन सा बटन क्लिक कर रहा हूँ, लेफ्ट बटन। ऑटो प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, ये सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। याद रखिए सारे चीज़ ऑफलाइन है, ऐसा नहीं है कि कोई ऑनलाइन वर्क हो रहा है, सब कुछ ऑफलाइन है। कभी भी कोई भी चीज़ों में फेरबदलाव कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई परेशानी इन सॉफ्टवेयरों को चलाने में बिल्कुल भी नहीं होती है। यहाँ से चला लिया मैंने इसको और यहाँ पर अब यूज़ करके देखूंगा। यहाँ बहुत ज़्यादा हाई डेफिनेशन में फ़िल्टर हो चुका है फ़ोटो, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इसको मैं यहाँ से और करने की कोशिश करूँगा चेंजेस। यहाँ से मैं हल्का हल्का इनको थोड़ा थोड़ा बढ़ा देता हूँ। देखेंगे पहले और अब, पहले और अब में अंतर आपको समझ में आ जाएगा। इसके अलावा भी मैं आपको चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे कैसे कौन सी चीज़ काम कर रही है। ये चीज़ हो गई बहुत ज़्यादा, तो इसको कम करके थोड़ा सा इधर पे क्लिक कर देंगे 60 बस। और यहाँ से आना है और यहाँ पर इधर क्लिक करेंगे। ध्यान देंगे अगर यहाँ पर एरर आ जाता है तो कभी-कभी ऐसी चीज़ें हो जाती है सॉफ्टवेयर वर्क नहीं कर पाते। इधर पे क्लिक करके इसको रीसेट करूँगा, कम कर देता हूँ इसको थोड़ा सा।
21 के आसपास या 19, इतना काफ़ी है। और इसको कम कर दूंगा मैं हल्का सा ये। अब यहाँ पर आपको चेंजेस नज़र आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा बहुत ज़्यादा फिनिश हो गया है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है आपको, फिनिश कैसे हुआ ये भी चीज़ देख लिया आपने, लेकिन अब इसको कंपेयर करके देखते हैं पहले और अब में अंतर। ये पहले कुछ फ़ोटो ऐसी थी, अब फ़ोटो कुछ ऐसी है। तो ये जो स्किन का टोनिंग जो बनी है, क्लैरिटी जो आई है, क्लीनिंग जो हुआ है, वो कितना बेहतर है, इस चीज़ को सिर्फ देखो। और ये भी चीज़ देखो, यहाँ अगर नोटिस कर रहे होंगे आप तो इस वाली चीज़ को देखना, बिंदी को, ये पहले बिंदी कुछ ऐसी थी, अब कुछ ऐसी है। चेंजेस बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं करता है, करता ज़रूर है चीज़ों को, लेकिन और भी आपको हाई डेफिनेशन में इसको यूज़ करना होगा। उसके अलावा आप बोलेंगे कि यहाँ से जो शेडो था नाक का वो कैसे कम हो गया, तो इसको इधर पे आना है, बर्न टूल लेंगे और यहाँ से इसको कम कर देंगे चौदह परसेंट, और इस फोटो में बर्न टूल की मदद से अपन यहाँ शेडो डाल लेते हैं। बहुत बड़ी चीज़ तो है नहीं, ये बहुत आसान सी चीज़ है। और इसको शेडो डालूंगा मैं यहाँ से कुछ इस तरीके से, इसको थोड़ा सा कम करेंगे, बस इतना काफ़ी है। और इसको कम करूँगा थोड़ा परसेंटेज, दो नहीं पाँच परसेंट में चलाऊंगा इसको, और यहाँ से वापस शेडो डालूंगा, बस हो गया, इतना काफ़ी है। और दो परसेंट कर दूंगा इसको, लगभग तीन परसेंट में चला लेता हूँ और थोड़ा सा इसको डार्क कर दूंगा। अब आप देखेंगे कि जो शेडो नहीं नज़र आ रही थी वो भी आपको नज़र आने लगी है। तो देखेंगे कुछ इस तरीके से आप चीज़ों को बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, बाकी और भी चीज़ों को किसी और टाइम पे डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पर आपने देखा कि आपने कैसे आसानी से इस चीज़ को कम्प्लीटली बना लिया। तो ये इस टाइप की चीज़ बनाई जा सकती है, पॉसिबल है, और Photoshop के अंदर में तो हर चीज़ पॉसिबल होती ही है, बस आपको तरीका आना चाहिए। मैं यहाँ पर अच्छे से इसको फिनिशिंग कर सकता ज़रूर हूँ, लेकिन इतना काफ़ी बेहतर है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोई भी गड़बड़ी हो चुकी है, काफ़ी प्रीमियम ये चीज़ लग रही है और इतना मेरे हिसाब से बेहतर ही है। और, और भी सुधार कर सकते हैं इसमें। तो फिल्टर आपने देखा कि कैसे इसका यूज़ करना है, मैंने सिंगल क्लिक में यूज़ किया और इसको तरीके से यूज़ किया जा सकता है, लेकिन मैं फ़िलहाल ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगा। तो इस टाइप से इसको बना सकते हैं और इसमें बताऊँगा अब कल या परसों जब भी मैं एक वीडियो आएगी उसे मैं आपको बताऊंगा कि बिना किसी प्लगइन के आप कैसे फिनिश कर लेंगे, लेकिन उसमें कितना समय लगेगा और कितना ज़्यादा टाइम लगता है उस वर्क को करने में, वो भी चीज़ आपको मैं फुल्ली एक्सप्लेन करूंगा। तो बस आज के वीडियो में सिर्फ यही चीज़ थी। कैसा लगा वीडियो comment में ज़रूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद, जय भीम। अगर ये सॉफ्टवेयर बाय करना चाहते हो तुरंत Instagram पे आओ, मैं आपको कम से कम प्राइस में अवेलेबल करवा दूंगा।